ओके, देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, the process of growth is maximum during. हम क्या देख रहे हैं कि पर्टिकुलर प्रोसेस है, अपन ग्रोथ की प्रोसेस देख रहे हैं कि जो मैक्सिमम कहाँ होगी देखने को मिलेगी। लाइक अगर अपन देखते हैं कि कोई बैक्टीरिया ग्रोथ है तो वो मैक्सिमम कौन से स्टेज में देखने को मिलती है, कौन सी फेज में आपको सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो इसको हम बहुत ही ईजी वे में समझ सकते हैं कि देखो अगर एक पर्टिकुलर अपन ग्रोथ ग्रोथ एंड टाइम को लेकर अगर हम एक कर्व देखते हैं तो यहाँ पे हम क्या देखने को मिल रहा है हमें कि देखो यहाँ पे स्टार्टिंग में देखो ग्रोथ कम होती है एंड then growth increase हो जाती है। तो यहाँ पे जो इस फेज है जहाँ पे ग्रोथ बहुत ही कम है, ठीक है, हम बोल सकते हैं इनिशियल स्टेज यहाँ पे ग्रोथ होना स्टार्ट हुई है, ये फेज होती है हमारी लेग फेज, ठीक है। और जहाँ पे आपको एकदम से ग्राफ्टिकली ग्रोथ देखने को मिल रही है, ये ये स्टेज है हमारी क्या, एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल फेज बोल दो, या हम इसको बोल सकते हैं लॉग फेज, ठीक है। और जहाँ पे हमारा ग्रोथ एकदम से आप क्या होगा, ये सीधे सीधे ये सीधे जाने लग गया नॉर्मल, तो इस वाले पर्टिकुलर फेज को हम बोलेंगे स्टेशनरी, स्टेशनरी फेज, ठीक है। तो हमें वो तीन टाइप की फेज देखने को मिलेगी, ठीक है। एक तो होती है लैग फेज, लैग मतलब आपकी प्राइमरी जो ग्रोथ स्टार्ट हो रही है, ठीक है। एंड then हम देखेंगे आपकी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ या आपका लॉग फेज, जिसके अंदर हम देखेंगे कि ग्राफ्टिकली चेंज जो होता है, ग्राफ्टिकली ग्रोथ इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। एंड then देखेंगे स्टेशनरी फेज, उसके बाद हम देख रहे हैं कि अगर आपका कोई मीडियम है, अगर उसकी कमी हो गई है, मीडियम नहीं है, ठीक है, तो क्या होगा, एक पर्टिकुलर टाइम बाद क्या होगा, वो स्टेशनरी फेज में आ जाएगा, ठीक है, कि हाँ अब एक पर्टिकुलर इससे ज़्यादा तो हमारी ग्रोथ नहीं होगी, समझ में आ रहा है। तो ये क्या है, तीन टाइप की आपको फेज देखने को मिलेगी। तो आपको जो ग्राफ्टिकली चेंज देखने को मिल रहा है, या आपकी आपकी जो ग्रोथ है वो मैक्सिमम कौन सी जगह पर है, मैक्सिमम कौन सी जगह पर, यहाँ पर है, ठीक है। इस पर्टिकुलर जगह पे तो आपकी क्या है, लेग फेज है, और यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपकी क्या है, स्टेशनरी फेज है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपकी जो लॉग फेज होती है उसमें आपको ग्राफ्टिकली चेंज देखने को मिल रहा है, ग्राफ्टिकली आपकी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो रही है, तो आपका हाँ हमारा आंसर भी क्या हो जाएगा, लॉग फेज हो जाएगा। लेग फेज में देखो एकदम मिनिमम ग्रोथ है हमारी, ठीक है। सेनेसेंस लाइक आप बोल सकते हो कि एजिंग, ठीक है, प्लांट के अंदर एजिंग आना, जिसके अंदर क्या देखते हैं हम कि प्लांट की जो, जो लीफ होती है वो क्या होती है, ग्रीन होती है, वो पहले क्या हो जाएगी, येलोइश हो जाएगी, देन वो झड़ के नीचे गिर जाएगी, एंड देन प्लांट क्या हो जाएगा, सूख जाएगा, ठीक है। जैसे हमारी एक एज होती है, ठीक है, उसी प्रकार से प्लांट की भी एक एज होती है, ठीक है। एक हर एक, अ, जो इंडिविजुअल है उसका एक पर्टिकुलर लाइफ स्पेन है कि कोई कितने टाइम तक रहता है। तो जैसे हम क्या थे, पहले बच्चे थे, देन बड़े हुए, देन और बड़े होंगे, देन एडल्ट बनेंगे, ओल्ड बनेंगे, देन एक टाइम बाद हमारा भी बुढ़ापा आएगा एंड देन हम मर जाएंगे। ऐसे प्लांट के अंदर भी होता है। तो उसी चीज़ को हम बोल के जा रहे हैं सेनेसेंस। एंड डोरमेंसी की growth arrest in a temporary time, कि अगर डोरमेंसी में हम क्या करते हैं, ग्रोथ को अरेस्ट कर देते हैं एक पर्टिकुलर टाइम के लिए, टेम्पररी टाइम है, परमानेंटली अरेस्ट नहीं कर रहे हैं। लाइक हम बोले कि ये अगर एक सीड है, ये एक सीड है, ठीक है, और इसके अंदर सीड के अंदर हमें पता है कि रेडिकल एंड प्लूमुल होते हैं। रेडिकल से आपका, आ, रूट का फॉर्मेशन हो रहा है, प्लूमुल से आपका शूट फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो आपका जो सीड है, ये जो सीड है, और इस सीड का जर्मिनेशन होने तक का, इस सीड के जर्मिनेशन होने तक का, क्योंकि यहाँ पे हमें पता है कि प्लूमुल से शूट फॉर्मेशन होगा, यहाँ से रूट फॉर्मेशन होगी, ठीक है, आपका रेडिकल से। तो इसके बीच का जो ये टाइम पीरियड है इसको हम बोल के जा रहे हैं डॉर्मेंसी, ठीक है। और ये डॉर्मेंसी किसी भी वजह से हो सकती है, दो टाइप की होती है, primary and secondary. Primary dormancy में हम ये देखते हैं कि आपका लाइक अगर सीड कोट मोटा है, फेवरेबल कंडीशन नहीं है, तो उस कंडीशन में हम क्या देखते हैं कि आपका सीड क्या होता है, जर्मिनेट नहीं हो पाता है, ठीक है। और आपके क्या है, सीड जर्मिनेट नहीं हो रहा है, तो एक पर्टिकुलर टाइम के लिए, एक, आ, टेम्परेरी टाइम के लिए क्या करता है, अपने जर्मिनेशन को रोक देता है, तो उस कंडीशन को हम बोल रहे हैं डोरमेंसी, ठीक है। तो यहाँ पे डोरमेंसी भी करेक्ट आंसर नहीं होगा, यहाँ पे सेनेसेंस भी नहीं होगा, फेज नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर इज ए, ठीक है। नोट कर लीजिए बच्चों के। Next question is typical growth curve in plants is. तो यहाँ पे बात की जा रही है कि आपका जो ग्रोथ कर्व होता है प्लांट के अंदर वो कैसा होता है। देखो कोई भी ग्रोथ होती है प्लांट की तो वहाँ पे हमें तीन फेज देखने को मिलती है। First phase is a lag phase which are initial phase, ठीक है। And second one is a exponential phase like log phase. इसमें हम क्या देखते हैं, ग्राफिकली चेंज होता है, हमारी ग्रोथ क्या होती है, इंक्रीज होती है, ठीक है। एंड देन हम देखते हैं उसके बाद में जो थर्ड फेज होती है विच आर स्टेशनरी फेज, जहाँ पे हमारी ग्रोथ क्या होती है, एक पर्टिकुलर टाइम बाद हमारी ग्रोथ क्या होती है, रुक जाती है, उससे ज़्यादा हमारी ग्रोथ कभी नहीं होगी, ठीक है। तो तीन फेज क्या होगी, लैग फेज, इनिशियल फेज जहाँ पे हमारी ग्रोथ बहुत ही कम होती है, देन होती है आपकी लॉग फेज, लॉग फेज के अंदर आपकी ग्रोथ होती है वो एक्सपोनेंशियल इंक्रीज होती है, एंड देन आपकी आती है स्टेशनरी फेज जहाँ पे हमारी ग्रोथ देखने को मिलती ही नहीं है कि वहाँ पे जाके आपकी ग्रोथ क्या हुई, अब रुक गई है। तो इसको अगर हम एक ग्राफ के थ्रू समझेंगे तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा बच्चों, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बोला है कि typical growth curve in plant is. तो ग्रोथ कर्व अगर मैं देखता हूँ तो ग्रोथ कर्व अगर मैं देखता हूँ तो हमें को कैसे देखने को मिल रहा है, नॉर्मल हमको ऐसे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो मिनिमम जो ग्रोथ है वो इस जगह पर है, तो इसको हम बोलेंगे क्या, लैग फेज, क्या बोलेंगे, लैग फेज, ठीक है। यहाँ पे हम बोल सकते हैं टाइम, टाइम, और यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ ग्रोथ, ठीक है। और देखो यहाँ पे आपकी जो ग्रोथ होती है जहाँ पे एकदम एक्सपोनेंशियल इंक्रीज हो रही है, उसको हम क्या बोल के जा रहे हैं, एक्सपोनेंशियल एक्सपोनेंशियल फेज और लॉग फेज। एंड देन यहाँ पे जो आप, यहाँ पे आपकी जो ग्रोथ हो रही है वो एकदम स्टॉप हो रही है, या आप देखिए कि अब यहाँ से ज़्यादा ग्रोथ नहीं होगी, तो इस वाली जगह को हम यहाँ पे हम बोल रहे हैं स्टेशनरी, ठीक है। तो ये वाली फेज क्या हो गई हमारी एक्सपोनेंशियल, यहाँ से लेकर यहाँ तक की क्या हो गई लैग फेज, और यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या हो गई स्टेशनरी फेज। अगर इसको मैं याद करने का तरीका बताऊँ ना बच्चों, तो कैसे याद करोगे? अगर देखो हमारे भी घर में कोई बंदा आ रहा है या कोई बंदी आ रही है, तो सबसे पहले क्या आएगा, उसका लैग आएगा या वो खुद आ जाएगा? सबसे पहले लेग लेकर आएगा वो, ठीक है, एंड देन वो खुद ही आ जाएगा पूरा का पूरा, लोग जो भी बंदा है वो पूरा का पूरा आ गया। तो आप याद कर सकते हो सबसे पहले कौन सी फेज आएगी, लैग फेज आएगी, ठीक है, पहले लैग आएंगे एंड देन क्या आ जाएगा, लोग ही आ जाएंगे पूरे के पूरे। तो ये याद करने का तरीका है। ऐसा इसको मतलब आ, ऐसा मत समझना कि सर ये क्या एग्जाम्पल दे रहे हो, बट ये कि आपको अगर किसी बच्चे को अगर याद नहीं होता है कि सर लैग पहले आती है या लॉग पहले आती है, तो वो बस याद करने का ट्रिक है कि पहले लैग आएंगे देन लॉग ही आ जाएंगे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे जो कर्व आपको देखने को मिल रहा है इसके अंदर क्या है, ये आपका क्या होता है, ये आपका कर्व एस शेप कर्व है। क्या है ये, एस शेप कर्व है। अब एस शेप कर्व को हम क्या बोलते हैं, सिग्मोइड, सिग्मोइड कर्व। तो हमारा जो ग्रोथ का जो कर्व होता है वो देखो एस शेप है, ये एस शेप के अंदर है, इसलिए हम इसको बोलेंगे एस शेप को हम बोलते हैं सिग्मोइड कर्व। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, स्टेयर स्टेप शेप नहीं, पैराबोलिक बिल्कुल भी नहीं, सिग्मोइड, डेफिनेटली सिग्मोइड कर्व होता है ग्रोथ का। एंड लीनियर, लीनियर लाइक अपन अगर बोले क्या लीनियर होता है, ऐसा तो कुछ भी नहीं देखने को नहीं मिलता हमारे को, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इज ए C is a correct answer, note कर लीजिए बच्चों। So next question is senescence as an active developmental cellular process in the growth and functioning of a flowering plant is indicated in. तो देखो सेनेसेंस का मतलब क्या होता है बच्चों, सेनेसेंस का मतलब होता है कि कोई प्लांट है, कोई पर्टिकुलर अगर अपन देखते हैं लाइक, uh, हमारी बात की जाए कि हमें हमारे एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में एक एजिंग आती है हमारे अंदर, ऐसे ही आपकी जो प्लांट होते हैं उनके अंदर भी एजिंग आएगी। तो जैसे कि यंगर प्लांट है, यंगर प्लांट बाद में कन्वर्ट होगा किसके अंदर, या आपने बोल सकते हैं कि यंगर लीफ है प्लांट की, यंगर लीफ बाद में क्या होती है, ओल्डर लीफ के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। ओल्डर लीफ के अंदर हम क्या देखते हैं कि प्लांट की लीफ क्या होती है, पहले ग्रीन होती है, धीरे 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 येलोइश होती है, एंड येलोइश होने के बाद में वो क्या होता है, झड़ जाती है। तो सेनेसेंस जरूरी नहीं कि पूरे प्लांट के अंदर हो, सेनेसेंस पर्टिकुलर पार्ट के अंदर भी हो सकता है, लाइक लीफ के अंदर सेनेसेंस हो सकता है, ठीक है। तो अगर हम देखते हैं कोई प्लांट को इनकेस अगर अपन देखें कि देखो ये तो हमारा क्या है, स्टेम हो गया, ठीक है, एंड ये हमारी क्या हो गई, लीफ हो गई, ठीक है।
ये हमारी क्या हो गई, लीफ हो गई है किसी प्लांट की। तो ये जो प्लांट है हमारा क्या हमेशा ऐसे ही रहेगा? तो कुछ टाइम बाद अगर हम देखते हैं, कुछ टाइम बाद अगर हम देखते हैं तो इसकी जो लीफ होगी, इसकी इस प्लांट की जो लीफ है वो लीफ क्या हो जाती है, येलोइश हो जाएगी। जो लीफ क्या होती है, येलोइश हो जाती है, ठीक है। नाउ कुछ टाइम बाद हम क्या देखते हैं, कुछ टाइम बाद हम देखेंगे कि ये देखो आपकी पूरी की पूरी लीफ क्या हो गई, वो झड़ गई, आपकी लीफ ही नहीं है। तो एक पर्टिकुलर टाइम पे तो हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, मैं यहाँ पे बता सकता हूँ कि ये मेरा क्या है, यंगर प्लांट है, यंगर है, या लीफ इसके अंदर क्या बोल सकते हैं हम कि लीफ क्या है, इसमें ग्रीन लीफ है, ठीक है। देन हम बोल सकते हैं थोड़ा इसमें टाइम आने के बाद में लीफ क्या हो गई, येलोइश हो गई। एंड देन क्या होगा कि हमारी लीफ क्या क्या हो गया, लीफ के अंदर क्या हो गया, लीफ एब्सिशन हो गया। तो ये एक पर्टिकुलर क्या है, एक टाइम पीरियड के ऊपर हमारे अंदर क्या हो रहे हैं, या हम प्लांट के अंदर क्या देख रहे हैं, चेंजेस देख रहे हैं, ठीक है। तो वो टाइम ऑफ पीरियड क्या है हमारे अंदर, तो कि हमारे प्लांट के अंदर क्या होती है, एक तरह से डेवलपमेंट हो रहा है, ग्रोथ हो रही है, and then after time, some time क्या हो रही है, प्लांट क्या कर रहे हैं, एजिंग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एजिंग हो रही है, ठीक है। एजिंग मतलब लाइक हम बोल सकते हैं जैसे कि हमारे अंदर एजिंग होती है, हमारे अंदर भी क्या होता है, हम पहले बच्चे थे, बच्चे से हम थोड़े बड़े हुए, यंगर हुए, यंगर से देन हम थोड़े एडल्ट होंगे, ठीक है। एडल्ट होने के बाद हम थोड़े बूढ़े होंगे एंड देन हमारी भी डेथ होगी। ऐसे प्लांट भी बोल रहे हैं कि हम क्या है, स्टार्टिंग में हम भी क्या थे, एकदम थोड़े यंगर थे एंड देन हम थोड़े ओल्ड होंगे एंड देन हमारी भी, हमारी भी क्या होगी, डेथ हो जाएगी, मतलब हमारे अंदर भी क्या होगी, एजिंग होगी। तो वो एजिंग के बारे में बात की जा रही है। तो क्वेश्चन ने ये बोला है कि सेनेसेंस क्या है, as an active developmental cellular process है। देखो ये एक्टिव डेवलपमेंटल सेलुलर प्रोसेस है, ठीक है, क्योंकि कंटिन्यूसली रहेगा ही रहेगा कि हमारे अंदर हमें पता है कि हमारी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो ही जा रहा है, ठीक है। एंड देन हमें पता है कि एक टाइम बाद हमारा भी बुढ़ापा आएगा, हमारे अंदर भी एजिंग आएगी एंड देन हमारी भी डेथ होगी। Same as well as plant के अंदर भी वही केस चल रहा है। तो इन्होंने बोला है कि senescence as an active developmental cellular process in the growth and functioning of a flowering plant, जो कि इंडिकेट कर रही है, इज इंडिकेटेड इन, तो ये इंडिकेटेड कहाँ कर रही है, क्या ये एनुअल प्लांट के अंदर हो रहा है, नहीं तो फ्लोरल प्लांट, फ्लोरल पार्ट्स की बात की जाए या वेसल्स एंड ट्रैकेड डिफरेंशिएशन की बात की जाए, हमें क्या देखने को मिलता है मोस्टली, हमें क्या है ये कि हमारे जो लीफ एब्सिशन है वो हमारे को क्या देखने को मिलता है कि एक पर्टिकुलर टाइम ऑफ पीरियड के बाद हमारी जो लीफ होती है वो झड़ जाती है, ठीक है। जो ग्रीन लीफ होती है वो येलोइश में होती है, कन्वर्ट होती है येलोइश, धीरे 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 वो लीफ क्या हो जाती है, एक तरह से झड़ जाती है। तो हमें क्या देखने को मिलेगा, लीफ एब्सिशन देखने को मिलेगा यहाँ पे।
ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D is a correct answer. Note कर लीजिए बच्चों ये। Next question is name the plant growth regulator which upon spraying on sugarcane crop increase the length of stem thus increasing the yield of sugarcane। मतलब यहाँ पे क्या बात की जा रही है कि हम आपको ऐसा Plant Growth रेगुलेटर बताना है जिसको हम स्प्रे स्प्रे करते हैं, किसके ऊपर हम कर रहे हैं, शुगर केन के ऊपर। तो शुगर केन के ऊपर स्प्रे, स्प्रे करने पे उसकी जो लेंथ है, ठीक है, जो प्लांट की जो लेंथ है वो इंक्रीज हो रही है और उसकी यील्ड भी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। लाइक अगर मैं बात करूं, ये देखो अगर मेरा शुगर केन का प्लांट है तो हमें पता है शुगर पेन, शुगर केन के ऊपर क्या होगा, नोड प्रेजेंट होगी। ये क्या है, ये एक नोड है, ये क्या है, नोड है। ये भी क्या है, ये क्या पार्ट है, ये भी नोड है, ठीक है। नोड से हमें पता है शुगर कैन में क्या आती है, शुगर कैन में नोड से रूट्स का फॉर्मेशन होता है, एडवांटेशियस रूट्स का फॉर्मेशन हो रहा है नहीं हो रहा है, होता है, सब सबने देखा ये तो। और ये बीच वाला पार्ट क्या है, ये हमारा, ये है हमारी इंटर नोड, ये क्या है, इंटर नोड। अब देखो क्या है, अगर मैं इस प्लांट को, अगर मैं इस प्लांट को जिब्रेलिक से अगर ट्रीट करता हूँ तो देखो इस प्लांट के अंदर क्या देखने को मिला। इस प्लांट के अंदर देखो, ये देखो, ये एक नोड ये वाला था, ये देखो ये नोड है, ये देखो ये नोड, ये नोड है, ये नोड, ये रहा। तो हमें क्या देखने को मिला, जो आपके नोड है ना, दो नोड, आपकी जो इंटरनेट नोड है, इनकी जो क्या होता है लेंथ होती है ना, वो इंक्रीज होती है, जिसके वजह से आपकी स्टेम होती है ना, स्टेम की लेंथ क्या होगी, स्टेम की लेंथ इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने क्या करा, नोड, दो नोड के बीच की जो डिस्टेंस थी उसको इंक्रीज कर दिया, या दो नोड के बीच का जो स्पेस है इसको क्या करा उसने इंक्रीज कर दिया, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारे जो गन्ना है, शुगर केन क्या है, गन्ना ही तो है, तो गन्ना क्या होगा एक तरह से उसकी जो साइज होगी वो इंक्रीज हो जाएगी। तो हमने किससे ट्रीट करते हैं उसको प्लांट को, तो हम करते हैं जिब्रेलिक एसिड से, क्योंकि gibberellic acid responsible for plant, plant length, वो रेस्पॉन्सिबल है कि इंक्रीज इन प्लांट लेंथ, ठीक है। कि अगर मैं कोई भी प्लांट को अगर मैं जिब्रेलिक एसिड देता हूँ तो उसकी साइज क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो कौन रेस्पॉन्सिबल है, जिब्रेलिक एसिड। बट अगर ऑक्सीजन की बात की जाए तो हम आपको ये पढ़ाया जाता है कि ऑक्सीजन भी क्या करता है, आपके Plant Growth रेगुलेटर है। But auxin and gibberellic acid में डिफरेंस क्या होता है, जिब्रेलिक एसिड रेस्पॉन्सिबल है कि प्लांट की आपकी हाइट इंक्रीज कर सके, बट सेल, सेल का एनलार्जमेंट करना है, सेल इलोंगेशन करना है, तो एक पर्टिकुलर सेल का एनलार्जमेंट और एक पर्टिकुलर सेल की आ, सेल का आ, की साइज इंक्रीज करनी हो तो सेल की बात की जाए तो आप ऑक्सीजन को टिक करोगे, तो उसके लिए ऑक्सीजन रेस्पॉन्सिबल होता है। और अगर प्लांट की हाइट की बात की जाए तो आप जिब्रेलिक, जिब्रेलिक एसिड को टिक करोगे, ठीक है। तो हम आंसर देख लेते हैं। साइटोकाइनिन, देखो साइटोकाइनिन रेस्पॉन्सिबल फॉर क्या, सेल डिवीजन के लिए, ठीक है। जिब्रेलिक एसिड रेस्पॉन्सिबल फॉर क्या, प्लांट की जो हाइट है स्टेम लेंथ के लिए, ठीक है। Ethylene responsible for what, fruit ripening के लिए, कि फ्रूट राइपनिंग करानी है तो इथाइलिन हार्मोन दे दो।
Abscisic acid is a stress hormone. Stress hormone like अगर देखो आज हम लोग क्या करते हैं, एनवायरनमेंट के हिसाब से हम अपने कपड़े चेंज कर लेते हैं। लाइक हम आ, सर्दी के अंदर हम क्या करते हैं, थोड़े गर्म कपड़े पहन लेते हैं, गर्मी में आते ही हम थोड़े टी शर्ट पहन लेते हैं। पर प्लांट क्या कुछ ऐसा कुछ कर रहे हैं? नहीं ना। तो प्लांट क्या करते हैं, अगर प्लांट के अंदर कोई स्ट्रेस कंडीशन आती है, like cold stress, heat stress, temperature like temperature stress, light effect अगर आप उनको पर्टिकुलर नहीं दे रहे हैं, ठीक है, तो उसका भी एक स्ट्रेस। वाटर ज़्यादा दे दिया तो वाटर स्ट्रेस, ड्रॉट है, सूखा है, वाटर नहीं मिल रहा तो ड्रॉट ड्रॉट स्ट्रेस। अगर सॉइल के अंदर सॉल्ट कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो सॉलिनिटी स्ट्रेस। तो प्लांट के पास तो बहुत सारे स्ट्रेस हैं। तो उस स्ट्रेस कंडीशन में क्या करते हैं, हमारा जो हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है उस टाइम पे हमारा एब्सिसिक एसिड होता है। तो एब्सिसिक एसिड बहुत काम करता है, जैसे सीड को डोमिनेंसी कंडीशन में ले जाता है, ताकि आप क्या करो, आप जर्मिनेट ही ना हो। आप जर्मिनेट नहीं होंगे तो क्या होगा, आपके अंदर कोई मेटाबॉलिक एक्टिविटी ही नहीं होगी। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, सीड को डोमिनेंसी कंडीशन में ले जाते हैं जब हमारे पास कोई स्ट्रेस हो, ठीक है। बट डोमिनेंसी भी कर सकते हैं। तो डोमिनेंसी के लिए रेस्पॉन्सिबल फॉर क्या, एब्सिसिक एसिड। स्ट्रेस के लिए responsible for what, abscisic acid. Fruit ripening के लिए responsible for what, ethylene. Epinasty के लिए responsible for what, ethylene. Cell division के लिए responsible for what, cytokinin. Stem height elongation, stem height elongation responsible for what, gibberellic acid. आगे समझ में, नोट कर लीजिए बच्चों की। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is not an inhibitory substances governing seed dormancy. इनमें से कौन सा इनहिबिटरी सबस्टेंस नहीं है जो सीड का डोर्मेंसी के लिए लेके जा रहा है। मतलब यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से तीन ऑप्शन वो है जो आपके सीड डोर्मेंसी के लिए रेस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, एक ऑप्शन ऐसा है जो सीड सीड डोर्मेंसी को प्रिवेंट करता है, वो रोकता है कि सीड डॉर्मेंट कंडीशन में ना जाए, सीड का जर्मिनेशन हो जाए, ठीक है। लाइक अगर मैं बात करूं कि अगर मैं एक सीड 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 देखता हूं तो सीड की स्ट्रक्चर क्या है, एक पर्टिकुलर सीड है, ठीक है। हमें पता है कि यहाँ पे रेडिकल वाला पार्ट है, यहाँ पे तो रेडिकल है एंड यहाँ पे क्या है, प्लूम्यूल है, ठीक है। रेडिकल से आपका रूट का फॉर्मेशन होगा एंड प्लूम्यूल से आपका शूट फॉर्मेशन होगा। इतना बात आप सब जानते हो, छोटे छोटे बच्चे सब जानते हैं। अब देखो क्या है, डोमेंसी क्या होती है। डोमेंसी एक सीड को उसके जर्मिनेशन होने में जो टाइम लगता है, ठीक है, जो टाइम लगता है एक सीड को उसको जर्मिनेशन होने में एक टाइम, पर्टिकुलर एक टाइम लगेगा, ठीक है। तो ये जो टाइम पीरियड है इसके बीच का जो इंटरवल है, ठीक है, ये एक सीड है और ये जर्मिनेटेड सीड है, ये एक सीड बना दिया मैंने सीड, और ये क्या है, जर्मिनेटेड सीड।
ठीक है, यहाँ पे क्या होगी, रूट फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। एंड देन हमें पता है कि सीड को जर्मिनेशन होने में जो टाइम लग रहा है उस इंटरवल को हम क्या बोलते हैं, डॉर्मेंसी। उस टाइम पीरियड को हम बोल के जा रहे हैं डॉर्मेंसी, ठीक है। तो ये डॉर्मेंसी है, इस डॉर्मेंसी को एक्टिवेट करने का काम किसका है, इस डॉर्मेंसी को अगर हम देखें कि इसको इंड्यूस कौन करके जा रहा है, तो abscisic acid induce seed dormancy, ठीक है। ये एक तरह से इसको क्या करता है, एब्सिसिक एसिड इंड्यूस करता है, ठीक है। जबकि जो आपका जिब्रेलिक एसिड होता है, जिब्रेलिक एसिड होता है बच्चों, वो जिब्रेलिक एसिड इसको क्या करता है, प्रिवेंट करता है। या मैं बोल सकता हूँ कि एब्सिसिक एसिड इनहिबिट करेगा सीड डोमेंसी को, क्योंकि डोमेंसी कंडीशन ना आए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए कि which of the following is not an inhibitory substances governing seed dormancy, like अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या सीड डोमेंसी के लिए कोई इनहिबिट करने के लिए क्या हम जिब्रेलिक दे सकते हैं? नहीं, सीड डोमेंसी को ब्रेक करने के लिए, डोमेंसी को ब्रेक करने के लिए हम जिब्रेलिक देंगे, ऐसे नहीं कि डोमेंसी को लाने के लिए जिब्रेलिक दे रहे हैं। इनकेस अगर हमारे किसी प्लांट को आ, की ग्रोथ रोकनी हो, सीड को अगर मेरे को रोकना कि हाँ जर्मिनेट मत होना, और मैं अगर जिब्रेलिक एसिड दे देता हूँ तो पता चलेगा कि उसने डोमिनेंट कंडीशन को क्या करा, ब्रेक कर दिया, डोमिनेंट स्टेज को ब्रेक कर दिया और वो जर्मिनेट हो गया। तो डोमिनेंट करने के लिए सीड के ये ग्रोथ को रोकने के लिए क्या ये परमानेंट ग्रोथ अरेस्ट हो रही है? नहीं, ये क्या होती है, टेम्पररी ग्रोथ अरेस्ट हो रही है इन ए प्लांट, ठीक है, एक पर्टिकुलर स्टेज के अंदर होगी, ठीक है। तो अगर मैं बात कर रहा हूँ कि आपकी temporary growth arrest in a plant, ठीक है, इन ए पर्टिकुलर स्टेज, ठीक है, which is known as dormancy, ठीक है। तो ये क्या होगा, यहाँ पे जिब्रेलिक एसिड क्या होता है, जिब्रेलिक एसिड क्या करता है, ब्लॉक करता है कि भाई डोमेंसी कंडीशन नहीं आनी चाहिए। ये क्या करता है, आपका जर्मिनेशन को इंड्यूस करके जाता है कि जर्मिनेशन होना चाहिए, ठीक है। एंड एब्सिसिक एसिड इंड्यूस करता है कि भैया सीड आप जर्मि आप डॉर्मेंट कंडीशन में ही रहो। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि ये क्या है, डॉर्मेंट सीड है, ठीक है, ये डॉर्मेंट सीड है और ये जर्मिनेटेड सीड है। डॉर्मेंट सीड में क्या होगा, अभी तक जर्मिनेशन नहीं हुआ है, ठीक है। और जर्मिनेटेड सीड में देखो आपका रेडिकल फॉर्मेशन हो गया है या आपका रूट फॉर्मेशन हो गया है, शूट फॉर्मेशन हो गया है, ठीक है। And abscisic acid, abscisic acid answer नहीं होगा क्योंकि एब्सिसिक एसिड इंड्यूस करता है डोमेंसी को। फिनोलिक एसिड, फिनोलिक एसिड की बात की जाए, phenolic acid is a secondary metabolite या पैरा एस्कॉर्बिक एसिड, ये क्या होते हैं सारे के सारे, ये क्या होते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट होते हैं, तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट का सीड डोमेंसी में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। सेकेंडरी मेटाबोलाइट अगर हम देखें like terpenoids, like phenolics, like आपके अल्केलॉइड्स, ठीक है, इनका सीड डोमेंसी में कोई इफेक्ट नहीं है, ठीक है। हम बोल सकते हैं कि डायरेक्टली ये Plant Growth and Development में इनका कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, A is the correct answer. Gibberellic acid क्या है, एक तरह से इनिबिटरी सब्सटेंस नहीं है, ठीक है, किसके लिए, डोमेंसी के लिए, ये इनिबिट नहीं करता। अगर अपन देखें कि यहाँ पे एक तरह से इनिबिटरी सब्सटेंस लाइक अपन ये बोले कि ये डोमेंसी, डोमेंसी को अगर ये लेके आ रहा है तो ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ डोमेंसी नहीं कर रहा है, ये एक तरह से डोमेंसी को ब्रेक करके जा रहा है। तो करेक्ट आंसर हमारा ए हो जाएगा। Next question is, it take very long time for pineapple plant to produce flowers. मतलब यहाँ पे बोल रहे हैं it takes very long time कि पाइनएप्पल प्लांट को, अ, फ्लावरिंग प्रोड्यूस करने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा है, ठीक है। Which combination of hormones can be applied to artificially induce flowering in pineapple plants throughout the year to increase yield? तो मतलब ये क्या बोल रहे हैं कि ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन ले हार्मोन्स का जिसको अगर हम इस पर ट्रीट करते हैं आर्टिफिशियल, अगर हम फ्लावरिंग को इंड्यूस करें तो ऐसा कौन सा हार्मोन का कॉम्बिनेशन लें कि आपके पाइनएप्पल प्लांट के अंदर जो फ्लावरिंग लॉन्ग टाइम तक नहीं हो रही है वो बहुत ही जल्दी हो जाए, ठीक है, और हमारी जो इंक्रीज है, यील्ड है ना आपकी, वो यील्ड इंक्रीज हो जाए। तो देखो क्या होता है कि आपको पता है कि जो ऑक्सिन हार्मोन होता है, ऑक्सिन हार्मोन क्या होता है आपके एक तरह से आपका फ्लावरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है डेफिनेटली, सेल, आपका अगर सेल का इलोंगेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है डेफिनेटली, ठीक है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है डेफिनेटली। तो यहाँ पे अगर हम बात की जाती है साइटोकाइनिन एंड एब्सिसिक एसिड, तो एब्सिसिक एसिड क्या करता है आपके, तो एब्सिसिक एसिड एक तरह से स्ट्रेस हार्मोन है, ये, ये क्या है, स्ट्रेस, स्ट्रेस हार्मोन है। तो स्ट्रेस हार्मोन अगर हम देते हैं तो स्ट्रेस हार्मोन के टाइम पे सीड खुद डोर्मेंट कंडीशन में आ रहे हैं, आपकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट स्टॉप हो रहा है, ठीक है, फ्लावरिंग स्टॉप हो रही है। तो उस कंडीशन में अगर हम, आप क्या कर रहे हो, ये तो खुद ही बोल रहा है कि मेरी फ्लावरिंग नहीं हो पा रही है, कुछ ऐसा दो जिससे मैं फ्लावरिंग कर पाऊँ, और आप क्या दे रहे हो, स्ट्रेस हार्मोन दे रहे हो, आप एब्सिसिक एसिड दे रहे हो, जिसकी वजह से क्या होगी, आपका प्लांट का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट और रुक जाएगा। तो क्या फ्लावरिंग होगी? बिल्कुल भी नहीं। ये क्या करता है, फ्लावरिंग को इनहिबिट करता है, ये फ्लावरिंग नहीं होने देगा, फ्लावरिंग को इनहिबिट करता है, ठीक है। समझ में आया आपको बात बच्चों? अब देखो नेक्स्ट क्या बोला इन्होंने, चलो ठीक है, साइटोकाइनिन तो एक तरह से हम ऑप्शन में देख लेते हैं कि साइटोकाइनिन डेफिनेटली सेल डिवीजन करवा रहा है तो मे बी आपकी फ्लावरिंग का रेस्पॉन्सिबल हो जाए, बट एब्सिसिक एसिड तो रॉन्ग आंसर है। तो यहाँ पे नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोल के जा रहे हैं कि जिब्रेलिक एसिड एंड साइटोकाइनिन। तो देखो फ्लावरिंग अगर बात की जा रही है, आपका जिब्रेलिक एसिड है, तो जिब्रेलिक एसिड आपकी, आपकी स्टेम हाइट इलोंगेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये क्या करके जा रहा है, डोमिनेंसी ब्रेक करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, सीड जर्मिनेट करवाने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, बट अगर ये बोले कि फ्लावरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है, बिल्कुल भी नहीं। साइटोकाइनिन आपके सेल डिवीजन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पे क्या होगा, आ, ये सी आंसर भी रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं कि आपका अगर gibberellin acid and abscisic acid, देखो वापस से एब्सिसिक एसिड आ गया, तो एब्सिसिक एसिड तो आना ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है। तो नेक्स्ट अगर हम देखते हैं ऑक्सीन एंड इथाइलिन, तो देखो ऑक्सीन और इथाइलिन क्या है, ऑक्सीन आपका फ्रूट राइपनिंग के लिए, आ, आपका फ्रूट, आ, मतलब ऑक्सीन आपका फ्लावरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है। एंड इथाइलिन को मेनली हम जानते हैं किसके लिए, इथाइलिन को हम मेनली किस बात के लिए जानते हैं कि ये फ्रूट राइपनिंग करवाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर हम ऑक्सीन और इथाइलिन की सफिशिएंट कंसंट्रेशन लें और अगर हम पाइनएप्पल प्लांट को इससे ट्रीट करवाएँ तो पाइनएप्पल प्लांट की जो फ्लावरिंग होती है वो as compare to other plant जो कि अनट्रीटेड प्लांट है उनसे पहले उनकी फ्लावरिंग हो जाएगी, ठीक है। और अगर फ्लावरिंग हो रही है तो हमें पता है कि फ्लावर होंगे तो सीड फॉर्मेशन भी होगा, फ्रूट फॉर्मेशन भी होगा, तो उस कंडीशन में हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पे क्या होगी, यील्ड ज़्यादा होगी, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पर ऑक्सीन एंड इथाइलिन की अगर इफिशियंट, अगर अपन सफिशिएंट कंसंट्रेशन लेते हैं तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगी, हमारी प्लांट, पाइनएप्पल प्लांट की फ्लावरिंग हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, B is a correct answer, ठीक है, नोट कर लीजिए। Next question is fruit and leaf drop at early stage can be prevented by the application of. तो देखो क्या है लीफ ड्रॉप, लीफ ड्रॉप मैं बोल सकता हूँ कि लीफ एब्सिशन, तो लीफ एब्सिशन हो या मैं बोलूँ एपिकल डोमिनेंस, या मैं बोलूँ एपिकल डोमिनेंस, ठीक है, मैं बोलूँ सेल डिफरेंशिएशन या सेल डिवीजन और जाइलम डिफरेंशिएशन, ठीक है, या मैं बात करूं रूटिंग के लिए, या मैं बात करूं फ्लावरिंग के लिए, ठीक है, या मैं बात करूं पार्थेनोकॉर्पी के लिए, तो इन सब के लिए आपका कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है, ऑक्सिन हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है। क्वेश्चन क्या बोला है, फ्रूट एंड लीफ ड्रॉप, कि लीफ और आपके क्या नाम है फ्रूट है वो अर्ली ही झड़ जा रहे हैं, वो क्या होते हैं टूट जाते हैं अर्ली स्टेज के अंदर ही। तो उसको अगर प्रिवेंट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इथाइलिन, इथाइलिन देते हैं तो इथाइलिन आपका देखो फ्रूट राइपनिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है, इथाइलिन आपका एब्सिशन करवाएगा, ठीक है, इथाइलिन आपका एब्सिशन करवाता है, ठीक है। तो यहाँ पे तो यह आंसर तो एक तरह से रॉन्ग हो गया।
ठीक है, जिब्रेलिक एसिड आपका रेस्पॉन्सिबल क्यों है, ये माल्ट फॉर्मेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ये प्लांट के हाइट इंक्रीज करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो जिब्रेलिक एसिड अगर देखा जाए, जिब्रेलिक एसिड भी आपके पार्थेनोकॉर्पी करवाता है, ठीक है। तो एंड अगर देखा जाता है कि फ्रूट एंड लीफ ड्रॉप के लिए अगर अपन देखें, एब्सिशन के लिए देखें तो जिब्रेलिक एसिड रेस्पॉन्सिबल नहीं है, ठीक है। साइटोकाइनिन देखें तो साइटोकाइनिन एक लिमिट होती है, बट ये एक तरह से क्या नाम है, अगर हाई कंसंट्रेशन में दे देंगे तो ये भी एब्सिशन करवा सकता है। बट अगर ऑक्सिन देखें तो ऑक्सिन क्या होता है, ऑक्सिन रेस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए कि ये लीफ एब्सिशन को प्रिवेंट करता है, ये लीफ एब्सिशन नहीं होने देगा, ये एपिकल डोमिनेंस को, प्रिवेंट, को इंड्यूस करता है, सॉरी ये किसको इंड्यूस करेगा, एपिकल डोमिनेंस को इंड्यूस करेगा। इसका मतलब ये होता है कि अगर ऑक्सीजन कंसंट्रेशन अगर हाई है तो ऑक्सीजन क्या करता है, एपिकल मतलब एक तरह से एपिकल मेरिस्टेम में अगर देखा जाए, क्योंकि हमें पता है कि ऑक्सीजन कहाँ प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है शूट पर एवं टॉप पर। कॉलियोप्टाइल कहाँ है, ये कॉलियोप्टाइल वाले पार्ट के ऊपर, ठीक है। तो इस कॉलियोप्टाइल वाले पार्ट के ऊपर ऑक्सीजन अगर प्रेजेंट है तो ये ऑक्सीजन क्या करता है, एपिकल पार्ट को ही बढ़ाने देगा। ये इसकी ब्रांचिंग को क्या करता है, इसकी ब्रांचिंग को इनहिबिट कर देता है कि ब्रांचिंग नहीं होनी चाहिए इसकी, तो ब्रांचिंग स्टॉप करता है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि एपिकल डोमिनेंसी शो करता है, जबकि साइटोकाइनिन ऐसा एपिकल डोमिनेंसी को प्रिवेंट करता है, ठीक है। रूटिंग क्यों कर रहा है, क्योंकि इसके जो ट्रांसपोर्टर होते हैं ना, इसके जो ट्रांसपोर्टर होते हैं वो क्या होते हैं, बेसिपिटल होते हैं। तो ऑक्सीजन क्या करता है, होता तो कहाँ पर है, ऑक्सीजन प्रेजेंट होता तो टॉप पर है, कॉलियोप्टाइल पर है, पर इसकी जो मूवमेंट होती है ना वो नीचे की साइड होती है, बेसिपिटल होती है, बेस पर होती है। तो ये एक तरह से क्या कर देता है, रूट फॉर्मेशन करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। समझ में आ रहा है? तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा कि फ्रूट एंड लीफ ड्रॉप के लिए आपका अगर प्रिवेंट करना है तो कौन सा हार्मोन यूज में लेंगे हम, ऑक्सिन हार्मोन यूज में लेंगे। नोट कर लीजिए बच्चों। Next question is, you are given a tissue with its potential for differentiation in an artificial culture. आपके पास एक टिश्यू है, उसके पास पोटेंशियल है कि वो डिफरेंशिएशन कर सकता है आर्टिफिशियल कल्चर के अंदर। Okay, so which of the following pair of hormone would you add it to the medium to secure the shoot as well as root? ठीक है, मतलब ये बोल के जा रहा है आपके पास एक टिश्यू है, आपको वो टिश्यू के पास पोटेंशियल है कि अगर आर्टिफिशियल कंडीशन में अगर मैं इसको रखता हूँ तो वो क्या करके जाएगा, एक तरह से अपने रूट एंड शूट का फॉर्मेशन कर सकता है, वो अपना डिवीजन कर सकता है। ठीक है, तो इन्होंने ये बोला है कि ऐसा कौन सा हार्मोन है वो रेस्पॉन्सिबल है कि अगर आप उनको मीडियम में रखते हो तो डेफिनेटली ये सिक्योर हो जाएगा कि आपका शूट और रूट फॉर्मेशन डेफिनेटली होगा ही होगा। तो देखो एक तरह से क्या होता है कि अभी अगर अपन देखें कि ऑक्सिन हार्मोन, ऑक्सिन हार्मोन एक तरह से आपका एब्सिशन एब्सिशन को ब्लॉक करेगा, एब्सिशन को इनिबिट करेगा, ठीक है। ये रेस्पॉन्सिबल किसके लिए, रूटिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। ये रेस्पॉन्सिबल है आपके एपिकल डोमिनेंस के लिए, ये रेस्पॉन्सिबल है पार्थेनोकार्पी के लिए, ठीक है। ये एक तरह से क्या होते हैं, वीडीसाइड्स, वीडीसाइड्स होते हैं ना, खरपतवार नासी बोलते हैं जिनको हम, ठीक है। इनके लिए रेस्पॉन्सिबल, देखो प्रीवियस इसमें भी मैंने आपको पूरा बताया है कि leaf abscission, apical dominance, cell division, xylem differentiation, rooting, flowering and parthenocarpy. तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ये सेल, सेल आपका जाइलम डिफरेंशिएशन के लिए रेस्पॉन्सिबल हो गए, फ्लावरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल हो गए, ठीक है। तो बहुत सारे काम है आपके इसके ऑक्सिन के, लाइक साइटोकाइनिन है, साइटोकाइनिन के भी बहुत सारे काम है। ये एक तरह से क्या करता है, ये डिले करता है सेलिसेंस के अंदर, ठीक है। सेल डिवीजन करेगा, सेल डिवीजन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये साइटोकाइनेसिस कर, सेल डिवीजन के अंदर जो साइटोकाइनेसिस होता है ना, साइटोकाइनेसिस डिवीजन इन साइटोप्लाज्म, उसके लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये शूट फॉर्मेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ये ब्रांचिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है। किसके लिए? ब्रांचिंग। ये आपका ब्रांचिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है, शूट फॉर्मेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। डिले इन सेनेसेंस के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो अगर हम देख, देखा जाए ये एपिकल डोमिनेंस को, एपिकल डोमिनेंस को प्रिवेंट करता है, और ये क्या करता है, ऑक्सिन एपिकल डोमिनेंस को इंड्यूस करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल अपन ने देखे हैं साइटोकाइनिन के और किसके, ऑक्सिन के, ठीक है। तो अगर हम देखें ऑक्सिन, ऑक्सिन क्या है, एब्सिसिन इन, इनहिबिट करके जा रहा है, आपके रूटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, आपके एपिकल डोमिनेंसी इंड्यूस करके जा रहा है, पार्थेनोकॉर्पी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वीडी साइट्स मतलब खरपतवार नाशी की तरह काम करके जाएगा, जाइलम का डिफ्रेंशिएशन करवाएगा, फ्लावरिंग करवाएगा, ठीक है, साइटोकाइनिन सेल डिवीजन करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, साइटोकाइनेसिस डिवीजन इन साइटोप्लाज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल है, शूट फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, डिले इन सेनेसेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, एपिकल डोमिनेंसी को प्रिवेंट करेगा, ब्रांचिंग को, आपका ब्रांचिंग को एक तरह से क्या करेगा, इंड्यूस करेगा, ठीक है। लाइक अगर मैं बात करूं, ये एक प्लांट है, ये एक प्लांट है, हमें पता है एपिकल मेरिस्टेम, एपिकल मेरिस्टेम होते हैं एंड then lateral और इंटरकैलरी मेरिस्टेम होते हैं। तो अगर ये शूट वाला पार्ट है, ये अगर शूट है और ये अगर रूट है, ये अगर रूट है, तो हमें ये पता है कि आपका इस वाले पार्ट को अगर सबसे टॉप वाले पार्ट को हमने क्या बोला, कॉलियोप्टाइल बोला, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ हार्मोन प्रेजेंट होंगे, तो यहाँ पे जो हार्मोन है टॉप पर वो है ऑक्सिन, और यहाँ पे जो हार्मोन है वो है आपका साइटोकाइनेसिस, या सॉरी साइटोकाइनिन, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है देखो कि अगर मैं इनके अगर इनका ट्रांसपोर्टर देखूं, मतलब इनको ये बन तो रूट के अंदर आए, आपका साइटोकाइनिन बन तो रूट के अंदर रहा है, बट ये क्या होता है, ट्रेवल करता है ऊपर की तरफ, और ये क्या रेस्पॉन्सिबल है आपके प्लांट की ब्रांचिंग के लिए भी रेस्पॉन्सिबल है। तो प्लांट की क्या होगी, ब्रांचिंग भी होगी, ठीक है। ऑक्सिन बनता तो कहाँ पर है, ऑक्सिन बनता शूट पर है, पर ये ट्रैवल कहाँ करता है, ये ट्रैवल करता है डाउन, नीचे की तरफ। तो ये रेस्पॉन्सिबल होता है, ऑक्सिन बना शूट पर है पर रेस्पॉन्सिबल है, ये रेस्पॉन्सिबल है रूट फॉर्मेशन के लिए, ये बना है रूट वाली जगह पर, पर ये रेस्पॉन्सिबल है शूट फॉर्मेशन के लिए। तो एक पर्टिकुलर अमाउंट के अंदर मैं ऑक्सिन और साइटोकाइनिन की कंसंट्रेशन रख दूं तो मेरा रूट और शूट दोनों फॉर्मेशन हो जाएंगे। तो हमें आंसर भी यही पूछा है कि you are given a tissue with, uh, with its potential for differentiation in an artificial culture, which of the following pairs of hormone would you add to the medium to secure shoot as well as root, shoot as well as root formation करवाना है। तो I A N gibberellic, gibberellic नहीं लेंगे अपन, auxin and cytokinin, definitely auxin and cytokinin चाहिए, B answer is correct. Auxin and abscisic acid, abscisic acid तो आपका क्या करेगा, स्ट्रेस हार्मोन है, ये तो आपकी ग्रोथ को प्रिवेंट करके जाएगा। Gibberellic acid and abscisic acid, तो ये ऑटोमेटिक गलत हो गया, तो correct answer is a B, ठीक है बच्चों, नोट कर लीजिएगा। Next question is the Avena curvature is used for bioassay of. देखो एवाइना कर्वेचर एक एक्सपेरिमेंट था जो एक पर्टिकुलर हार्मोन के आइडेंटिफिकेशन या उसका हार्मोन के ऊपर किया गया था, ठीक है। क्या था आप यहाँ अपन देखते हैं कि देखो प्लांट था एक क्या, एवाइना सैटाइवा, एवाइना सेटावा एक प्लांट है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, या तो ओएट बोलते हैं ना या जई बोलते हैं, वही है ओएट, सीरियल प्लांट है। इन्होंने क्या देखा कि आ, इनको क्या पता था, डार्विन एंड डार्विन, इनसे पहले जो साइंटिस्ट थे इन्होंने ये बता दिया था कि प्लांट के जो टॉप वाला पार्ट है कॉलियोप्टाइल, जो टॉप वाला पार्ट है कॉलियोप्टाइल, वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, ऑक्सिन हार्मोन प्रेजेंट होता है। तो इन्होंने देखा कि क्यों ना हम इसके बायो एसे के ऊपर एक टेस्ट करके देखें कि ऑक्सिन डेफिनेटली प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑक्सिन क्या है, प्रेजेंट है, सबको पता था ये, ठीक है। अब इन्होंने क्या देखा कि इन्होंने क्या करा, इन्होंने इस ऊपर वाले पार्ट को तो अलग कट कर दिया और नीचे वाले पार्ट को रख दिया नॉर्मल। और हमें पता है कि यहाँ पे कौन है, यहाँ पे ऑक्सिन हार्मोन की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हाई है। इन्होंने क्या करा, देन नेक्स्ट स्टेप के अंदर इन्होंने इस जो कॉलियोप्टाइल वाला पार्ट है उसको एक अगार के ऊपर रख दिया। किसके ऊपर, एक अगार की स्लाइड है, इस अगार की स्लाइड के ऊपर इन्होंने रख दिया, ठीक है। अब आपको पता है कि यहाँ पर कौन है, ऑक्सिन हार्मोन है, अगार है। अगार क्या काम करता है, अगार एक तरह से न्यूट्रिएंट के तरह काम करता है, न्यूट्रिशन की तरह काम करता है। तो अगार में क्या होगा, ये आपकी जो ऑक्सीन है वो एक तरह से कहाँ आएंगे, ये ये आपके ऑक्सीन एक तरह से इस अगार, अगार के ऊपर आ जाएंगे, अगार ब्लॉक के ऊपर आ जाएंगे। अब इन्होंने नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या किया, इन्होंने इस अगार प्लेट को इस नीचे वाले पार्ट के ऊपर रखा। कैसे रखा ये देखो, ये ये आपका नीचे वाला पार्ट है। इन्होंने इस अगार प्लेट को, इन्होंने ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा इन्होंने रखा है, इन्होंने इसका एक छोटा सा पार्ट को क्या करा, इन्होंने एक पार्ट को इन्होंने अगार आ, एक साइड से इन्होंने क्या करा, इस अगार प्लेट को रख दिया, अगार ब्लॉक को रख दिया। एंड देन जैसे ही सनलाइट आई, अब आपको पता है कि अगार के अंदर यहाँ पे कौन प्रेजेंट है, यहाँ पे कौन था, ऑक्सीन था। तो ऑक्सीन कहाँ आएगा, ऑक्सीन क्या होगा, इस वाले हिस्से पर ज़्यादा आ जाएगा, ठीक है, एक ही हिस्से पे ज़्यादा आएगा क्योंकि आपका अगार से प्लांट के अंदर कौन आ रहा है, ऑक्सीन आ रहा है, ठीक है। अगार से प्लांट, आ, प्लांट के अंदर कौन आएगा, ऑक्सीजन आएगा। तो एक ही साइड में आ रहा है क्योंकि हमने इसको, हमने इसको ऐसे नहीं रखा है। देखो मैं इसको थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ, हमने कैसे रखा है इसको, हमने कैसे रखा है, देखो हमने रखा है इसको ऐसे, ये लो, ये कौन है, अगार, और ये क्या है, प्लांट। तो हमने देखा कि यहाँ पे कौन है, यहाँ पे क्या है, आपके अगार प्रेजेंट, आपके क्या है, ऑक्सीजन हार्मोन प्रेजेंट होंगे। तो ये ऑक्सीजन हार्मोन क्या हो गया, इस पर्टिकुलर हिस्से पर ही आएगा आपके, ना कि पूरे प्लांट पर आएगा, पूरे पार्ट पे तो आएगा नहीं। इस पर्टिकुलर हिस्से पे इन्होंने देखा कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन क्या हो गई है, बहुत ज़्यादा हाई हो गई है डेफिनेटली। अब उनको कैसे पता चला कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन हाई हुई है, जब हम क्या करेंगे, उन्होंने देखा कि हमने उनको, उन्होंने क्या करा, लाइट दी, लाइट लाइट लाइट, ये देखो लाइट में रखा उन्होंने, तो उस कंडीशन में क्या होगा, अब ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो ऑक्सीजन क्या करता है, ऑक्सीजन, और यहाँ पे भी अगर थोड़ा बहुत ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन क्या करता है, डार्क वाली कन-, आ, कन-, आ, जगह पर जाता है, डार्क वाली जगह पर ज़्यादा प्रेजेंट होता है। तो लाइट यहाँ पर आ रही है, तो ये वाला रीजन कौन सा है, ये वाला रीजन तो डार्क रीजन है, और ये रीजन कौन सा है, लाइट वाला रीजन है। तो लाइट वाले रीजन के अंदर जो सेल होगी, यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी पहले सेल थी, यहाँ पे भी सेल थी, ये सेल प्रेजेंट थी यहाँ पे, ठीक है, ये सेल थी। तो डार्क वाले रीजन की जो सेल होगी ना, वो अपनी साइज इंक्रीज कर लेगी। तो वो जैसे ही अपनी साइज इंक्रीज करिए, देखो क्या हो रहा है, ये अपने आकार प्लेट है, तो इन यहाँ की सेल तो क्या है, ये वाली सेल तो बहुत छोटी छोटी सेल है, बट ये वाली जो सेल थी ना, ये देखो इन्होंने अपनी साइज इंक्रीज कर दी है, ठीक है। तो और इसके वजह से क्या हुआ, उन्होंने देखा कि आपकी जो प्लांट था, उन्होंने देखा प्लांट के अंदर एक क्या होता है, प्लांट क्या करते हैं, एक कर्वेचर यूज, कर्वेचर कर लेते हैं, मतलब अपने आप को मोड़ लेते हैं। तो जिस साइड से कर्व हुआ, हुआ है प्लांट, तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे जिस साइड ये कर्व हुआ है वहाँ पे उन्होंने देखा कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन क्या थी, बहुत ही ज़्यादा थी, और जिस साइड लाइट थी, मतलब जो डार्क वाला रीजन था, जो डार्क वाला रीजन था, उस डार्क वाले रीजन पे इन्होंने देखा कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन हाई है, और लाइट वाले रीजन पे उन्होंने देखा, लाइट वाले रीजन पे कि आपकी ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन क्या है, डाउन है, ठीक है। तो इसी को इन्होंने बोला एवाइना कर्वेचर टेस्ट, ठीक है। एवाइना सटाइवा के अंदर किया गया था, उन्होंने देखा, वापस एक्सप्लेन कर रहा हूँ, देखो एवाइना सटाइवा के अंदर एक एक्सपेरिमेंट किया, किसने किया था, वेंट, वेंट ने किया था, वेंट 1926 ने किया था ये एक्सपेरिमेंट, ठीक है। इन्होंने, इनको ये पता था कि प्लांट के जो टॉप वाले पार्ट है उसके ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है। मतलब क्या है, कोलेप्टाइल के ऊपर, प्लांट में जो कोलेप्टाइल है एकदम टॉप वाला पार्ट है वहाँ पे ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। तो उन्होंने ऑक्सीजन बायोएसे पे एक्सपेरिमेंट किया। कैसे एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने एवाइना प्लांट लिया एंड then उन्होंने उसके टॉप वाले पार्ट को कट किया। कट करने के बाद उन्होंने क्या करा, कट करने के बाद इन्होंने, ये आपका एवाइना प्लांट है, देन उन्होंने उसको कट किया। कट करने के बाद उन्होंने उस टॉप वाले पार्ट को किसके ऊपर रख दिया, अगार ब्लॉक के ऊपर रख दिया। अगार ब्लॉक पे रखने के बाद हमें पता था कि आपके ऑक्सीजन क्या होगा, नीचे की तरफ ट्रेवल करेगा, तो जितने भी ऑक्सीजन थे, ऑक्सीजन थे वो अगार के ऊपर आ जाते हैं। नाउ, नाउ हमने देखा कि उन्होंने क्या करा, इस अगार ब्लॉक को इन्होंने क्या करा, जो कटा हुआ पार्ट था उसके एक हिस्से पर रख दिया, पूरा का पूरा कवर नहीं किया, एक पर्टिकुलर हिस्से को कवर किया।
देन जैसे ही लाइट आई तो इन्होंने देखा कि प्लांट क्या करते हैं, एक तरह से कर्व यूज, कर्व बना लेते हैं, एक टिल्ट हो जाते हैं। मतलब क्या करते हैं, प्लांट क्या करता है, लाइट की दिशा में मुड़ जाता है, लाइट की डायरेक्शन में मुड़ रहा है। तो उन्होंने देखा कि जिस साइड लाइट पड़ रही थी उस साइड तो क्या हो रहा है, हमारी सेल क्या है, उस साइड तो हमारी सेल क्या है, छोटी सेल है, वहाँ पे कोई ज़्यादा सेल एनलार्जमेंट नहीं है। पर जिस साइड जो डार्क वाला रीजन था वहाँ पे सेल क्या हो गई, एनलार्ज हो गई है, क्योंकि ऑक्सीजन क्या हुआ, डार्क वाले रीजन में ट्रैवल कर रहा है, डार्क वाले रीजन में जा रहा है। तो उस कंडीशन में हमने देखा जहाँ पे ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा दिखी वहाँ सेल एनलार्जमेंट हो गया। तो जैसे सेल एनलार्जमेंट हुआ तो ये क्या हुआ, एक तरह से टिल्ट हो गया, कर्व ले लिया इसने एक तरह से। तो किसके अंदर कर्व लिया, एवाइना के अंदर। इसलिए हमने बोला कि क्या है, इस टेस्ट को हमने क्या नाम दिया, एवाइना कर्वेचर टेस्ट। किसके बायोएसे के लिए था, auxin, I A A, indole acetic acid, auxin के लिए था ये, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, I A A, indole acetic acid. Ethylene के लिए नहीं था, एब्सिसिक एसिड के लिए नहीं था, जिब्रेलिक के लिए नहीं था, ठीक है। आगे समझ में नोट कर लीजिए बच्चों ये। Next question is auxin can be bioassayed by, कि ऑक्सीन का अगर बायोएसे अगर हमको आइडेंटिफाई करना है तो कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देखो ऑक्सीन बायोएसे के ऊपर एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है वेंट। इन्होंने वेंट 1926, इन्होंने एक प्लांट था जिसका नाम है अवाइना सटाइवा, ठीक है, इसको हम बोल सकते हैं ओइट। इन्होंने क्या करा, इसके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया। इनको एक बात पता थी कि ऑक्सीन होता है ना हार्मोन, वो प्रेजेंट होता है top part of the stem. मतलब क्या है, ये कॉलियोप्टाइल वाले पार्ट पे ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन बहुत ही ज़्यादा हाई होती है। ये कौन सा पार्ट है, कॉलियोप्टाइल, कॉलियोप्टाइल, ठीक है। इन्होंने क्या करा, इन्होंने क्या करा, इस टॉप वाले पार्ट को कट करा, इसको कट किया जिसमें ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन हाई है यहाँ पे, एंड देन ये नीचे वाला पार्ट को अलग कर दिया। इन्होंने इस टॉप वाले पार्ट को, इस टॉप वाले पार्ट को किसके ऊपर रख दिया, इन्होंने इस टॉप वाले पार्ट को किसके ऊपर रख दिया, एक अगार ब्लॉक के ऊपर रख दिया। अगार ब्लॉक पर रखने के बाद इन्होंने, हमें पता है कि अगार क्या है, एक तरह से न्यूट्रिएंट की तरह काम करता है, न्यूट्रिएंट, ठीक है। तो अगार के ऊपर क्या आएंगे, ये ऑक्सीजन क्या होंगे, अगार पर आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन क्या होता है, बेसिपिटल ट्रेवल करते हैं ऊपर से नीचे की तरफ, ठीक है। देन उन्होंने क्या करा, नेक्स्ट राउंड के अंदर इस अगार ब्लॉक को, इस अगार ब्लॉक को जिसके अंदर अब क्या आ गए हैं, ऑक्सीजन आ गया है, क्या आ गया, ऑक्सीजन आ गया है। उन्होंने इसको अब कहाँ रख दिया, उस नीचे वाले, इस ये नीचे वाला पार्ट है ना, इसके ऊपर रख दिया। ये देखो, बट ऐसा कवर किया है, इसको फुल्ली कवर नहीं किया, एक साइड से कवर किया, देखो एक पर्टिकुलर साइड से कवर किया। अब अगर वो उन्होंने जब लाइट आई, अब हमें पता है कि ये अगार से ये आपके जो ऑक्सीजन है वो कहाँ ट्रेवल करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे, नीचे की तरफ आएंगे। तब जैसे लाइट के प्रेजेंस में उन्होंने देखा कि ये आपका अवाइना का जो प्लांट है, ये देखो, ये देखो, ठीक है, ये जो प्लांट है, ये देखो, ये क्या कर रहा है, कर्व बना रहा है, मतलब क्या कर रहा है, एक तरह से मुड़ रहा है। तो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखा कि जिस साइड, ये देखो, ये तो यहाँ पे तो लाइट पड़ रही है, यहाँ पे तो लाइट पड़ रही है, ये लाइट वाली रीजन है, और ये वाला रीजन कौन सा है, डार्क रीजन है, जहाँ लाइट नहीं पड़ रही है। तो उन्होंने देखा कि ऑक्सीजन कौन से रीजन में सबसे ज़्यादा है, एक्यूमुलेट हुए हैं डार्क वाले रीजन के अंदर। एंड यहाँ पे जो सेल की जो साइज़ है, यहाँ पे जो सेल की जो साइज़ है ना, सेल की साइज़ है वो क्या है, बहुत ही इलोंगेट हो गई है, सन एनलार्जमेंट हो गया है। और जहाँ पे अंधेरा था वहाँ पे देखो सेल क्या है, एकदम छोटी रह गई है, वहाँ पे जो सेल है उनकी साइज़ क्या है, एकदम छोटी साइज, ठीक है। और उनको ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा कहाँ देखने को मिली, डार्क वाले रीजन के अंदर। डार्क वाले रीजन के अंदर जो सेल थी वो एनलार्जमेंट हो गई है, उनका सेल का एनलार्जमेंट हो गया है, और उनको वहाँ पे क्या देखने को मिला, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा हाई मिली। तो उन्होंने इसको क्या दे दिया, इसको उन्होंने बोला कि एवाइना कोलियोप्टाइल टेस्ट, ठीक है। तो उन्होंने एवाइना कोलियोप्टाइल और ये जो कर्व लेकर बना रही है सेल, तो एवाइना कोलियोप्टाइल कर्वेचर टेस्ट बोल दिया। तो ऑक्सीजन के बायोएसे के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है, क्या पोटोमीटर नहीं, लैट्यूस हाइपोकोटिल इलोंगेशन, ऐसा कुछ भी नहीं है। एवाइना coleoptile, Avena coleoptile curvature test, definitely C answer is correct. And hydroponics, ये तो बहुत ही अलग बात होती है, ठीक है, हम देखेंगे व्हाट इज हाइड्रोपोनिक्स, ठीक है। तो एवाइना कोलियोप्टाइल कर्वेचर टेस्ट के थ्रू वेंट 1926 ने ये आइडेंटिफाई किया कि आपका ऑक्सीजन का बायोस कहाँ पर है, ठीक है। तो कोलियोप्टाइल वाले पार्ट को पहले आ, उन्होंने कट किया, कट करने के बाद उसको अगार के ब्लॉक पर रखा, अगार ब्लॉक पर रखने के बाद उन्होंने उसको वापस से जहाँ कट करा है नीचे वाले पार्ट के ऊपर उन्होंने उसको सेट किया, एंड देन उन्होंने लाइट, लाइट के प्रेजेंस में देखा कि प्लांट वापस से कर्व हो रहा है, तो वो कहाँ कर्व हो रहा है, देखो उन्होंने देखा कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा हाई कहाँ पर है, डार्क वाले रीजन के अंदर। एंड जहाँ पे डार्क वाला रीजन था वहाँ पे उन्होंने देखा कि सेल का एनलार्जमेंट हो गया है, और जहाँ लाइट वाला रीजन था वहाँ पे सेल क्या हो गई, छोटी रह गई है, ठीक है। ऐसे करके उन्होंने क्या करा, ऑक्सीजन का बायो से टेस्ट किया था, ठीक है, एवाइना कोलियोप्टाइल कर्वेचर के अंदर, ठीक है। नोट कर लीजिए बच्चों के।
Next question is है, what causes a green plant exposed to the light on only one side to bend towards the source of light as it grow? मतलब ये बोल के जा रहे हैं कि what causes a green plant expose to the light, कि ऐसा क्या होगा जब आप ग्रीन प्लांट को एक्सपोज करोगे लाइट से ऑन ओनली वन साइड, एक साइड से ही, तो वो क्या हो रहा है, to bend toward the source of light, कि जहाँ पे आपकी लाइट प्रेजेंट है, जहाँ पर आपकी लाइट प्रेजेंट है, ये देखो ये लाइट है, ठीक है, ये सन सनलाइट हो गई, या मैं लाइट दे सकता हूँ। तो उन्होंने बोला है कि what causes the green plant expose to the light, और ये मेरा ग्रीन प्लांट है, ठीक है, ये मेरा प्लांट है, ये लो, ठीक है, ठीक है, ये प्लांट है, इसका टॉप वाला पार्ट है, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि what causes the green plant expose to the light on the one side to bend, और लाइट देने के बाद इन्होंने एक साइड लाइट दी और उन्होंने देखा कि ये जो बैंड आ रहे हैं, ये बैंड हो रहा है, ठीक है, आपका जो प्लांट है उसका जो टॉप वाला पार्ट है ये एक तरह से बैंड हो रहा है। तो इन्होंने बोला है to bend toward the source of light, कहाँ पर हो रहा है बैंड, किस साइड से हो रहा है, जहाँ पर लाइट आ रही है उस साइड से आपका बैंड हो रहा है। ऐसा नहीं कि लाइट यहाँ आ रही है और ये अपोजिट साइड में बैंड हो रहा है, यूँ नहीं हो रहा, ये लाइट, लाइट यहाँ पड़ रही है तो ये यूँ सोर्स हो रहा है, ना कि यूँ, ठीक है। तो उन्होंने बैंड हो रहा है, ठीक है, एज इट ग्रो, एंड ये ग्रो हो रहा है। तो उन्होंने बोला ऐसा क्यों, तो देखो एक दो साइंटिस्ट थे, Charles Darwin and Francis Darwin, father and son, ठीक है। तो उन्होंने क्या देखा था, उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट देखा था कि ये सनलाइट के प्रेजेंस में उन्होंने देखा कि एक साइड से अगर सनलाइट आ रही है तो प्लांट क्या करता है, लाइट की तरफ अपने आप को बैंड कर रहे हैं, लाइट की दिशा में अपने आप को मोड़ रहे हैं, ठीक है। तो एंड देन इन्होंने ये बताया, इन्होंने जब एक्सपेरिमेंट किया तो उन्होंने देखा कि आपका कैनरी ग्रास, इन्होंने क्या था, कैनरी ग्रास, ठीक है, कौन थे, Darwin and Darwin, Darwin and Darwin, Charles Darwin and Francis Darwin. इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट देखा, इन्होंने देखा, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कैनरी ग्रास के ऊपर, एंड कैनरी ग्रास पे एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन्होंने देखा कि आपके जो प्लांट थे लाइट के प्रेजेंस में क्या हो रहे हैं, जहाँ से आपकी लाइट आ रही है उस दिशा में क्या कर रहे हैं, मुड़ रहे हैं। तो उन्होंने देखा, उन्होंने ये बोला कि आपके जो टॉप वाला पार्ट है, इस वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, कॉलियोप्टाइल। तो इन्होंने, इन्होंने देखा कि इस पार्ट में जरूर कुछ ना कुछ ऐसा केमिकल है या कुछ ना कुछ ऐसा पा-, कुछ ना कुछ ऐसा प्रेजेंट है जो प्लांट को लाइट की दिशा में मोड़ रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने इसको आइडेंटिफाई किया कि ये क्या है, एक पर्टिकुलर एक हार्मोन है जिसको उन्होंने बोला था I A A indole acetic acid, ठीक है। नेक्स्ट इनके ऊपर ही, इन्हीं के ऊपर इनके, आ, एक्सपेरिमेंट को आगे और आगे ना आ, प्रोसीड किया और फर्दर आ, जो साइंटिस्ट आए उन्होंने, लाइक, आ, जो वेंट थे, वेंट साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या देखा, वेंट 1926, उन्होंने क्या देखा था, वेंट 1926 ने क्या करा, उनको ये तो पता चल ही गया था कि आपके टॉप वाले पार्ट के ऊपर यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, ऑक्सीजन है। किसने बताया था, डार्विन एंड डार्विन ने, ठीक है, क्योंकि उन्होंने आइसोलेट कर लिया था कि हाँ प्लांट अगर टिल्ट हो रहे हैं, प्लांट अगर टिल्ट हो रहे हैं कहाँ पे, आ, लाइट की दिशा के अंदर, लाइट के जहाँ पे लाइट आए, लाइट सोर्स की तरफ ये क्या कर रहे हैं, बैंड हो रहे हैं। तो उन्होंने देख लिया, उन्होंने ये बताया था कि इस वाले पार्ट के ऊपर, इस वाले पार्ट में कोई ना कोई केमिकल ऐसा कुछ है जो आपकी प्लांट को क्या कर रहा है, बैंडिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो वेंट ने क्या किया, वेंट ने क्या किया, ये आपका जो प्लांट है, ये देखो ये, ये तो ये टॉप वाला पार्ट था, उनको पता था कि यहाँ पे क्या है, ऑक्सीजन हार्मोन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन है, आई ए ए प्रेजेंट है। इन्होंने क्या करा अपने एक्सपेरिमेंट में, इन्होंने क्या करा, टॉप वाले पार्ट को क्या करा, कट कर दिया। यहाँ पे आपके क्या प्रेजेंट है, ऑक्सीजन। नेक्स्ट राउंड के अंदर उन्होंने क्या करा, नेक्स्ट राउंड के अंदर उन्होंने इस ऑक्सीजन वाले पार्ट को इन्होंने एक किसके ऊपर, आगार ब्लॉक के ऊपर शिफ्ट कर दिया। ये आगार ब्लॉक है, ठीक है। तो हमें पता है कि कॉलियोप्टाइल के ऊपर, ये जो कॉलियोप्टाइल है यहाँ पे हार्मोन कौन सा है, ऑक्सीजन। तो ये क्या होगा, बेसिपिटल मूवमेंट करता है, नीचे की तरफ आएगा, तो ये नीचे की तरफ क्या होता है, एक्यूमुलेट हो जाता है। नेक्स्ट राउंड में उन्होंने क्या करा, जो नी-, आपका जो नीचे वाला पार्ट था प्लांट का, ठीक है, उसके ऊपर, उसके ऊपर उन्होंने एक पर्टिकुलर साइड के ऊपर, पूरा का पूरा नहीं, एक पर्टिकुलर साइड के ऊपर ये अगार का ब्लॉक रख दिया, जिसके ऊपर इस, इसके अंदर कौन आ गए, अब ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन क्या होगा, अगार से अब क्या होगा, नीचे की तरफ प्लांट की तरफ आएगा। अब उन्होंने वापस से एक ही साइड, वन साइड उन्होंने एक लाइट दी, लाइट दे के देखा तो उन्होंने देखा कि सेल क्या होती है, सेल अभी भी क्या कर रही है, सेल अभी भी क्या कर रही है, एक तरह से बेंडिंग शो कर रही है, अभी भी इसके अंदर प्लांट अभी भी बेंडिंग शो कर रहा है, इसमें अभी भी कर्वेचर हो रहा है। तो इन्होंने देखा जहाँ पे लाइट प्रेजेंट नहीं थी, जहाँ लाइट प्रेजेंट नहीं थी, डार्क वाले रीजन या शेडो, शेडो वाले रीजन, वहाँ पे तो सेल का एनलार्जमेंट हो गया, ठीक है। और जहाँ लाइट आ रही थी वहाँ की सेल अभी क्या है, वहाँ पर उन्होंने देखा कि वो सेल क्या है, बहुत छोटी छोटी है, अभी भी सेल एनलार्जमेंट देखने को नहीं मिल रहा, ठीक है। तो उन्होंने क्या देखा था, उन्होंने यहाँ पे ये टेस्ट किसके अंदर किया था, ये टेस्ट किया था अवाइना के अंदर, अवाइना सैटाइवा, जिसको हम क्या बोलते हैं, ओएट, सीरियल है, सीरियल, ठीक है, अवाइना सैटाइवा के अंदर देखा था, ठीक है। तो इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट का नाम दे दिया Avena coleoptile curvature test for auxin bioassay, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन से भी यही पूछा है कि what causes a green plant expose to the light on the, uh, light on only one side to bend toward the source of light as it grow. तो light stimulate plant cell on the lighted side, क्या light stimulate plant cell on the lighted side to grow faster, क्या लाइट, uh, स्टिमुलेट जो प्लांट सेल्स हैं क्या वो फास्टर ग्रो कर रही है? देखो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं कर रही। क्यों नहीं कर रही? यहाँ पे तो प्लांट, आप यहाँ, यहाँ की सेल तो क्या है, ये सेल क्या है, सेल क्या है, स्मॉल साइज की है, स्मॉल साइज है। जबकि जहाँ डार्क वाली सेल थी, डार्क वाली सेल है, उनकी सेल के अंदर क्या होगा, सेल एनलार्जमेंट हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या थे, ऑक्सिन स्टिमुलेट थे, ऑक्सिन एक्यूमुलेट थे, ऑक्सिन एक्यूमुलेट थे। तो ऑक्सिन एक्यूमुलेट थे तो उस कंडीशन में क्या होगा, ऑक्सिन जहाँ प्रेजेंट थे वहाँ उस वाली सेल के अंदर क्या होगा, सेल का एनलार्जमेंट हो गया। जहाँ ऑक्सिन प्रेजेंट नहीं थे वहाँ पे सेल क्या है, छोटी छोटी अभी भी, ठीक है। तो ये तो एकदम रॉन्ग है। Auxin accumulate on the shaded side, definitely shaded side में, लाइट साइड में तो है ही नहीं। स्टिमुलेट ग्रेटर सेल एलोंगेशन दिया, तो डेफिनेटली यहाँ पे देखो स्टिमुलेट कर रहे हैं यहाँ पे इस वाली साइड में कि ग्रेटर स्टिमुलेशन हो रहा है, सेल एलोंगेशन हो रहा है, तो यह आंसर एकदम करेक्ट है। Green plant need light to perform photosynthesis, green plant definitely need करती है लाइट फोटोसिंथेसिस के लिए, बट बेंडिंग के लिए ऐसा हम कुछ नहीं बोल सकते, तो ये रॉन्ग हो गया। Green plant seek light because they are phototrophic, तो ये आंसर सही नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन एक्यूमुलेट हो रहे हैं शेडेड साइड पे ऊपर, ठीक है, and stimulate greater cell cell elongation दिया। क्यों? क्योंकि सेल एलोंगेशन ज़्यादा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा स्टिमुलेट हो रहे हैं डार्क या शेडेड रीजन की तरफ, ठीक है। नोट कर लीजिए बच्चों की। Next question is, Doctor F Went noted that if coleoptile tips were removed and placed on agar for 1 hour, the agar would produce a banding on, uh, banding when placed on one side of freshly cut coleoptile stumps. Of what significance is this experiment? Okay, देख लेते हैं। वेंट जो साइंटिस्ट थे, वेंट 1926, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था बच्चों। क्या एक्सपेरिमेंट था देखो एक बार के लिए। इन्होंने, इनको ये पता था कि आपके ऑक्सीजन जो स्टिमुलेट होते हैं प्लांट में, ठीक है, वो क्या होते हैं, कॉलियोप्टाइल वाले रीजन में होते हैं। ये कौन सा रीजन है, कॉलियोप्टाइल रीजन। ये प्लांट कौन सा था, एवाइना सटाइवा। उन्होंने एवाइना सटाइवा प्लांट लिया, ठीक है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, ओएट। इन्होंने क्या करा, सबसे पहले इसके टॉप वाले पार्ट को कट कर दिया। इनको ये पता था कि यहाँ पे ऑक्सिन हार्मोन प्रेजेंट है। देन इन्होंने क्या करा नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट में, इन्होंने क्या करा, इस वाले पार्ट को, जो टॉप वाला पार्ट है, कॉलियोप्टाइल वाला पार्ट है, कौन सा पार्ट है ये, कॉलियोप्टाइल, इन्होंने इसको किसके ऊपर रख दिया, अगार ब्लॉक के ऊपर रख दिया। इन्होंने ये बोला है कि doctor F Went noted that if coleoptile tips were removed, coleoptile tips हमने रिमूव करी and placed on agar for 1 hour. इन्होंने क्या करा, इसको अगार के प्लेट के ऊपर रख दिया, अगार प्लेट पर रख दिया, या अगार ब्लॉक बोल सकता हूँ मैं। तो हमें पता है कि अगर अगार ब्लॉक के ऊपर रखते हैं तो यहाँ पे कॉलियोप्टाइल पे कौन है, ऑक्सीजन हार्मोन है। Agar is a nutrition, nutrient की तरह काम करेगा, ठीक है। तो देन ये क्या होगा, एक तरह से क्या होगा, ये हार्मोन क्या होंगे, नीचे ट्रैवल होंगे, अगार में आएंगे। नेक्स्ट राउंड में उन्होंने क्या करा, नेक्स्ट राउंड में उन्होंने क्या करा, जो नीचे वाला पार्ट था ना प्लांट का, ये नीचे वाला पार्ट था प्लांट का, इन्होंने इसके ऊपर क्या करा, ये अगार ब्लॉक रख दिया। पर क्या कंप्लीट रखा है, नहीं, कंप्लीटली इसको कवर नहीं करा, एक पर्टिकुलर साइड में रख दिया, ठीक है, एक पर्टिकुलर साइड पर रख दिया। क्या पूरा कवर करा है, नहीं, एक पर्टिकुलर साइड पर रख दिया, ठीक है। एंड then उन्होंने क्या करा, लाइट सोर्स थी हमारे पास, ठीक है, ये लाइट सोर्स है, इनको उसमें रख दिया, एक सिंगल डायरेक्शन पे एक, एक पर्टिकुलर इस पर लाइट दी। एंड then उन्होंने देखा, इन्होंने ऑब्जर्व किया, क्या इन्होंने ऑब्जर्व किया कि प्लांट क्या हो रहे हैं, अभी भी अगार प्लेट के प्रेजेंस में भी क्या हो रहे हैं, एक तरह से बैंडिंग शो कर रहे हैं, कर्वेचर यूज हो रहा है, कर्व यूज में ले रहे हैं, कर्व, कर्व आ रहा है। तो उन्होंने देखा कि जहाँ पे ये तो देखो लाइट वाले रीजन हो गया लाइट, और ये हो गया डार्क, ठीक है। अगार प्लेट रखी थी प्लांट में, हमें कर्व देखने को मिला, ठीक है, बैंडिंग देखने को मिली, मतलब हम क्या बोल सकते हैं, बैंडिंग ऑब्जर्व हुई है। तो उन्होंने देखा जिस साइड जो डार्क वाली साइड थी उस साइड की जो सेल्स थी, उन सेल की जो साइज थी उनके अंदर क्या हुआ, एनलार्जमेंट देखने को मिला। और जहाँ पर लाइट वाली सेल थी वहाँ की सेल क्या हो गई, एक तरह से अब स्मॉल ही साइज की, ठीक है। डार्क वाले रीजन के अंदर जब उन्होंने ऑब्जर्व किया तो वहाँ पे उनको क्या देखने को मिला कि यहाँ पे एक ऑक्सीन हार्मोन की concentration as compare to, as compare to light वाले रीजन बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ पे हार्मोन की कंसंट्रेशन, हार्मोन देखने को ही नहीं मिला, हार्मोन की कंसंट्रेशन ही नहीं है यहाँ पे। और डार्क वाले रीजन के अंदर क्या था, जो शेडेड रीजन था, जो डार्क रीजन है या शेडेड, शेड वाला रीजन है, वहाँ पे हमारे को क्या देखने को मिला कि ऑक्सीजन एक्यूमुलेट हो गए, और जिस जगह पे ऑक्सीजन एक्यूमुलेट हुए थे उस वो वाली सेल क्या हो गई, सेल इलोंगेट हो गई है, या सेल के अंदर हम क्या बोल सकते हैं, सेल एनलार्जमेंट हो गया उस वहाँ पे, सेल का एनलार्जमेंट हो गया। तो ये एक पर्टिकुलर क्या था आपका वेंट का एक्सपेरिमेंट था। इस एक्सपेरिमेंट का क्या नाम था, Avena coleoptile curvature test for bioassay, bioassay of Bioassay of auxin. आया समझ में? तो ये हमारे ऑब्जर्व करना है, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं ये कि it made possible the isolation of extract identification of auxin. Definitely auxin identification के लिए हम यूज कर रहे हैं, तो ए आंसर ही है देखो हमारा करेक्ट बोल रहा है, ठीक है। बी देखो it is the basis of quantitative determination of small amount of growth promoting substances, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। It support the hypothesis that I A A is auxin, ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। It demonstrated polar movement of auxin, ऐसा भी कुछ नहीं है, क्योंकि पोलर मूवमेंट के लिए हमारे पास कीमोऑस्मोटिक हाइपोथेसिस है, उसके थ्रू हम क्या करेंगे, पोलर मूवमेंट इजीली हम समझ सकते हैं। तो करेक्ट आंसर इज है A is a correct answer. It is, it made possible the isolation and extract identification of auxin. Auxin का एक्सट्रैक्ट करने के लिए या उसका आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, ठीक है, हमने ये एक टेस्ट किया था, ठीक है। ये वेंट का टेस्ट है, वेंट 1926, ठीक है, नोट कर लीजिए बच्चों।